हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप सारे बढ़िया हो गए। तो आज चुके एक और नए वीडियो के साथ में। आज हम एनालिसिस करने वाले हैं Nifty के बारे में। तो Nifty, BANKNIFTY और फिन Nifty किस तरीके से काम करेगा कल के दिन यानी वेडनेसडे के दिन, तो ये सारी चीज़ें हम एनालाइज करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं कि, अ, Nifty, ये अपन का Nifty का चार्ट खुला हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। Nifty का चार्ट खुला हुआ है वन वीक के हिसाब से। ये जो चार्ट है मैंने यहाँ पे ओपन किया है, है ना। और यहाँ पे सबसे पहले मैं ये सारी की सारी ड्राइंग हटा देता हूँ ताकि आपको कुछ कन्फ्यूज़न ना रहे, और ये सारी चीज़ें मैं आपको धीरे-धीरे करके क्लियर करता हूँ, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे अगर आप वन वीक के चार्ट पे देखोगे तो वन वीक के चार्ट पे आपको बहुत बढ़िया सा पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है वन वीक के चार्ट पे ना। मैं आज की बात कर रहा हूँ और लगभग आज दूसरा दिन था वीक का, तो यहाँ पे इसने बहुत अच्छी सी, अ, तेज़ी दिखाई। और वन वीक का चार्ट यहाँ पे अपन कैसे काम कर सकता है वो अपन डिस्कस करेंगे। तो वन वीक के चार्ट पे आपको क्या दिख रहा है कि यहाँ पे मेजर सा, अ, फॉल आया है यहाँ पे इस तरीके का। और उससे पहले आप देखोगे तो लगभग लगभग अक्टूबर, अक्टूबर से अक्टूबर मिड से है ना बढ़ ही रहा है ये, नवंबर दिसंबर काफ़ी बड़ा है ये, है ना। और जब जनवरी का टाइम आया तो ये थोड़ा सा डाउनफॉल जा रहा है, यानी एक छोटा सा पुल बैक ले रहा है, एक छोटा सा पुल बैक ले रहा है। तो हो सकता है मार्केट यहाँ से रिवर्स हो जाए या फिर एक इसकी फॉलोअप कैंडल है, है ना। ये सारी की सारी पॉसिबिलिटी है, बट वो कैसे होगी वो मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे वन वीक का चार्ट ये लगा रखा है। अब मैं इसको कन्वर्ट करता हूँ डे के चार्ट पे, ठीक है। डे के चार्ट पे जो कुछ सिनेरियो है वो कुछ इस तरीके का बनता हुआ दिख रहा है। आज इसने बहुत गंदा वाला फॉल किया है, जिसके, आ, मतलब देख सकते हो आप, मार्केट जो है काफ़ी टाइम से इधर टाइम पास कर रहा था और उस सबको तोड़ते हुए यहाँ पे इसने ये फॉल किया है। इसको, अ, ब्लड बाथ भी आप कह सकते हो कि इसने ब्लड बाथ किया है, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत गंदे वाला फॉल किया है और अगर इसको फॉलोअप मिलता है तो सेम इतनी बड़ी रेड कैंडल आपको बनते हुए दिख जाएगी, है ना। इतनी बड़ी रेड कैंडल बनते हुए दिख जाएगी, जितनी बड़ी बनी है उतनी ही बड़ी यहाँ पे बन जाए। और इसका जो सपोर्ट जोन रहेगा वो मैं आपको अभी बस कंफर्म कर ही देता हूँ कि वो कहाँ पे सपोर्ट कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे पहले मैं ड्राइंग को हटा देता हूँ, ठीक है, ओके डन। यहाँ पे चलते हैं फोर आवर्स के चार्ट पे। तो फोर आवर्स के चार्ट पे अगर आप देखेंगे तो आपको भी कुछ इस तरीके का दिख रहा होगा कि यहाँ पे जो फॉलोअप है वो लगभग, ये देखो, अब मैं यहाँ पे मार्कअप करते जा रहा हूँ, आप बस देखते रहिएगा और समझते जाइएगा जो जो मैं बोलता हूँ। मार्केट जो बंद हुआ है इसका जो लो लगा है वो लगभग यहाँ तक का लगा है, अ, इक्कीस एक सौ नब्बे का, ठीक है। मगर ये बंद हुआ है थोड़ा सा ऊपर इक्कीस दो सौ सैंतीस पे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक मार्केट का साइन बना देता हूँ, सॉरी ट्रेड लाइन बना देता हूँ। तो यहाँ पे हो सकता है ये यहाँ का ये सपोर्ट लेके उप-, इधर से ऊपर निकले। अगर यहाँ का सपोर्ट ये तोड़ता है तो सबसे पहले तो डे लो का रहेगा इसका, कि डे लो अगर तोड़ेगा तो आपको काफ़ी अच्छा मूव देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एक ये टारगेट आपको मिल सकता है, दूसरा ये टारगेट मिल सकता है।
तो यहाँ पे जैसा कि आप देखोगे तो यहाँ पे ये जो मैंने चीज़ बनाई है ये डेलो पे मैं इसको कर देता हूँ, हाँ ठीक है, परफेक्ट है। ठीक है, डेलो पे जैसे कि आप देखोगे कि मार्केट है ये अगर कल डेलो से नीचे निकलता है तो अपन को जो पहला टारगेट मिलेगा वो लगभग आपका डेलो का, डेलो से नीचे का मिलेगा, जो कि ये रहेगा, दूसरा ये रहेगा, है ना। पहला टारगेट अपन का डेलो का रहेगा, दूसरा टारगेट ये वाला रहेगा और तीसरा टारगेट ये वाला रहेगा। यहाँ पे पहला टारगेट है अपना, एक सेकेंड रुकिए, हाँ पहला टारगेट है अपना ये वाला जो कि इक्कीस दो सौ सैंतीस का है। दूसरा टारगेट है इक्कीस हज़ार इक्कीस हज़ार सत्यासी का। तीसरा टारगेट है बीस हज़ार नौ सौ अठहत्तर का। अगर ये सारे टारगेट पूरे हो जाएंगे, यानी आपको अगले दिन भी यानी कल के दिन भी एक फॉलोअप कैंडल देखने को मिलेगा, तो आप पुट में बहुत अच्छा सा ट्रेड बना सकते हो। और अगर ऊपर जाएगा, देखो मार्केट का सिनेरियो तो कह ही नहीं रहा है काफ़ी दिन से कि मार्केट ऊपर जाए ऊपर जाए। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे मार्केट ने बहुत तगड़ा वाला एक फॉल किया, उसके बाद ये फॉल किया, उसके बाद यहाँ पे डोजी बना दी और पूरे दिन मार्केट ने उलझा रखा है इस दिन। तो दूसरे दिन भी इसका ये वाला फॉल हुआ और तीसरे दिन यानी कि कल, आ, हाँ कल के दिन भी इसने काफ़ी अच्छा फॉल किया यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है। और आज तो भाई साहब इसने तो गंगा ही बहा दी, रक्त की नदी बहा दी इसने, गंगा नहीं बोल सकते सॉरी, एक इसने तो रक्त की नदी बहा दी, पूरा का पूरा ब्लड बाथ जो जिसका अपन नाम सुनते आ रहे थे उसको आज आपने देख ही लिया होगा। यहाँ पे बहुत गंदा वाला ब्लड बाथ हुआ है। तो यहाँ पे इस तरीके से ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो, है ना। यहाँ पे बहुत गंदा वाला ब्लड बाथ हुआ है। अगर इसी को अगर फॉलोअप कैंडल मिलता है ना, फॉलोअप कैंडल मिलता है अगर अपन डे के चार्ट पे देखें तो इतनी ही बड़ी रेड कैंडल, इतनी ही बड़ी रेड कैंडल अपन को यहाँ पे देखने को मिल सकती है। तो इसका जो पहला टारगेट रहेगा वो लगभग लगभग यहाँ तक का रहेगा, है ना, यहाँ तक का, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया वहाँ तक का इसका टारगेट रह सकता है। तो इस तरीके से आप अपना जो पैटर्न है वो आप फॉलो अप कर सकते हो और अपने प्रॉफिट को बढ़ा सकते हो। ये था nifty का। और अभी मैं आपको बता देता हूँ Bank nifty के बारे में कि Bank nifty कैसा काम करेगा और कल के दिन अगर ये काम अच्छे से करता है तो कैसा सिनेरियो रहेगा इसका, ठीक है। तो यहाँ पे भी जैसे कि आप देख सकते हो एक दिन का चार्ट खुला हुआ है और यहाँ पे nifty ने भी और Bank nifty ने भी बहुत गंदा वाला फॉल किया है और एक तरीके से ब्लड बाथ ही इसने आज के टाइम पे किया है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ये सारी ये जो सारी ड्राइंग है वो पहले हटा देता हूँ ताकि आपको बहुत अच्छे क्लियर तरीके से दिख पाए, ठीक है। तो इसने जो ये वाला गैप था ना इसको लगभग फिल कर दिया है और इस गैप को फिल करने के लिए ही ये नीचे आया था, ओके। इस गैप को फिलअप करने के लिए ही ये नीचे नीचे की तरफ आया था, जो कि ये कंप्लीट कर चुका है। और अब हो सकता है, है ना, हो सकता है ये डिलीट क्यों नहीं हो रहा भाई, हो सकता है हो सकता है कि अब ये इसको कंप्लीट जैसे इसने ये कर लिया है तो यहाँ से जो मार्केट है थोड़ा सा थोड़ा सा अगर इसको फॉलोअप मिला तो ये भी Nifty के जैसे नीचे की तरफ इतना कुछ जा सकता है ना 44 तक का। और अगर इसको रिवर्स होना होगा तो ये यहीं से रिवर्स होके एक बार में ही छलांग मारेगा और सीधा ही जैसे आ, कल के दिन, परसों के दिन, इस दिन, ये देखो ये वाला जो दिन है, इस दिन भी इसने बहुत अच्छी पलटी मारी थी, इस दिन भी बहुत अच्छी पलटी मारी थी। तो हो सकता है कि ये मार्केट को पलटी मार के ये सारा का सारा ऊपर की तरफ अपन को रेवेन्यू देखने को मिले, ठीक है। ये तो था एक दिन का। अब चलते हैं चार घंटे के चार्ट पे। चार घंटे के चार्ट पे अपन क्या देख रहे हैं, चार घंटे के चार्ट पे अपन देख रहे हैं कि इसको काफ़ी अच्छा फॉलोअप मिला और इसने ये जो गैप है ये भी लगभग फिल कर दिया है, जो कि ये इतना बड़ा गैप दिख रहा था और लगभग लगभग इसने ये आज के दिन लगभग कंप्लीट कर दिया है। तो ये बहुत ही अच्छा सिनारियो था आज के दिन का। जिसने भी आज पुट साइड में लगाया होगा उसको काफ़ी अच्छा फ़ायदा हुआ होगा और उसने काफ़ी अच्छे से प्रीमियम जो है उसका मज़ा उठाया होगा, ठीक है। तो ये सारी थी चीज़ें। और अब अपन चलते हैं एक घंटे के चार्ट पे। एक घंटे के चार्ट पे क्या कह रहा है, एक घंटे के चार्ट पे देख लेते हैं एक सेकंड, ठीक है। अगर मार्केट अगर मार्केट कल के दिन में है ना, कल के दिन में ये डे लो था, डे लो इसका था ये वाला, ओके। अगर ये कल के मार्केट में डे लो को तोड़ता है ना, और अपन को जो पहला सिनेरियो दिखेगा वो लगभग यहाँ तक का दिखेगा कि यहाँ तक के अपन को टारगेट मिल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो दूसरा सिनेरियो दिखेगा वो दिखेगा यहाँ तक का, और जो तीसरा सिनेरियो है वो दिखेगा अपन को यहाँ तक का, ओके। तो ये सारे सिनेरियो अपन को अगर कल आ, इसका फॉलोअप कैंडल बनता है ना, अगर वन डे के चार्ट में मैं आपको दिखाऊं तो अगर इतनी ही बड़ी कैंडल का फॉलोअप कैंडल बनता है यहाँ पे, ये आज का कैंडल है, और अगर यहाँ पे भी कल फॉलोअप कैंडल बनता है तो लगभग लगभग ये सारे टारगेट अपन को मिल सकते हैं देखने के लिए, ठीक है। ये सारे के सारे टारगेट अपन को देखने के लिए मिल सकते हैं। तो प्लीज़ अवेयर रहिएगा थोड़ा सा और पुट साइड ही लीजिएगा अपनी ट्रेड को, कॉल साइड मत लीजिएगा, और जो भी लीजिएगा अपने कैलकुलेटेड रिस्क पे लीजिएगा ताकि आपका जो कैपिटल है बना रहे और उसी पे इजीली ग्रो कर पाए, ठीक है। तो ऊपर की साइड का तो देखो मैं अभी कुछ भी नहीं कह सकता कि ऊपर जाएगा, कहाँ जाएगा, कैसे, I don't know, ठीक है। तो अभी मैं ऊपर की साइड का तो आपको जो व्यू है वो नहीं बता सकता हूँ। अब चलते हैं फिन Nifty की तरफ। अब चलते हैं फिन Nifty की तरफ। तो फिन Nifty भी सेम ऐसा ही सिनेरियो जो है वो कह रहा है कि फिन Nifty अगर वही सेम सिनेरियो है Bank nifty और फिन Nifty का, अगर इसको भी ये यहाँ पे फॉलोअप कैंडल बनाता है तो यहाँ पे भी आपको अच्छा सा फॉल देखने को मिल सकता है, जो कि अगर ये कल के लो को तोड़ता है ना यहाँ पे, अगर ये कल के लो को तोड़ेगा तो सॉरी मतलब कल आने वाले को, आज आने वाले कल, ठीक है। अगर ये आज के लो को तोड़ेगा तो ये इसका जो पहला टारगेट है वो ये रहेगा, दूसरा टारगेट इसका ये रहेगा और तीसरा टारगेट है वो लमसम इधर का रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी अगर फॉलोअप कैंडल बनता है तो यहाँ पे आप इस तरीके से देख सकते हो, ये वाला इसका फॉलोअप कैंडल बन जाएगा। उसके बाद है ना, उसके बाद हो सकता है थोड़ा सा रिवर्स मारे, पुल बैक दे, कुछ भी आप कह सकते हो। तो यहाँ पे अपन इसको चार घंटे के चार्ट पे कन्वर्ट कर लेते हैं। कन्वर्ट करने के बाद देखते हैं कि चार घंटे के चार्ट पे क्या कह रहा है, ठीक है। जो अपने मार्कअप किया था वो एकदम परफेक्टली देखो यहाँ पे सेटल हो चुका है। और यहाँ पे एक घंटे के चार्ट पे भी देख लेते हैं, एक घंटे के चार्ट पे क्या बोलता है। एक घंटे के चार्ट पे जैसे कि अपन ने ये मार्कअप किया था वो लगभग लगभग एकदम परफेक्ट है। यहाँ से बनता हुआ ये आया, इसका जो दूसरा स्विंग है वो ये वाला है, तीसरा स्विंग है वो ये वाला है, हाँ ठीक है, परफेक्ट है। तो यहाँ पे इजीली अपन देख सकते हैं इसको, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे इजीली ये परफेक्ट है। तो यहाँ पे आपका अगर नीचे आता है तो पहला टारगेट रहेगा ये वाला, है ना, दूसरा टारगेट रहेगा ये वाला, और जो तीसरा है वो ये वाला रहेगा, ओके। तो पहला टारगेट मैं आपको बता देता हूँ, पहला टारगेट बोल के बता देता हूँ। पहला टारगेट रहेगा अपना दो हज़ार चौरासी का, दूसरा टारगेट रहेगा अपना उन्नीस हज़ार नौ सौ तीन का, और तीसरा टारगेट रहेगा उन्नीस हज़ार सात सौ इकसठ का। ऊपर की तरफ अगेन मेरा कोई व्यू नहीं है कि मैं ऊपर की तरफ जाऊँ। अगर मार्केट जब तक फिफ्टी परसेंट को क्रॉस नहीं करेगा तो मैं ऊपर की तरफ सोचूंगा भी नहीं, ठीक है, सोचूंगा भी नहीं। मार्केट अगर फिफ्टी परसेंट से ऊपर सस्टेन करता है और उधर ही रहता है तो मैं उसके बाद भी बहुत मुश्किल से सोचूंगा, क्योंकि अभी जो मार्केट का ट्रेंड है वो लगभग नीचे आने का है, तो मैं ऊपर जाने के लिए तो बिल्कुल सोच भी नहीं सकता। नीचे का मैंने आपके टारगेट बता दिया, ऊपर का मेरा कोई टारगेट नहीं है। अगर जाएगा तो हल्का फुल्का ऊपर जा सकता है, जो कि स्विंग पे रहेगा, है ना। पहला टारगेट आपका रहेगा तीन, अ, बीस हज़ार तीन सौ दो का, दूसरा टारगेट रहेगा आपका चार सौ इक्यानवे का, ठीक है। तो लगभग ये वाला टारगेट रहेगा। और मैं नहीं चाहता कि कोई भी है ना, अ, लॉस करे, और पुट में आपको बहुत बेनिफिट मिल रहा है तो कॉल में बैठने का कोई फायदा नहीं है, ठीक है। तो ये थी आज की एनालिसिस, आई होप सबको बहुत बढ़िया लगा होगा। तो वीडियो अगर ज़रा सी भी अच्छी लगी हो तो please hit the like button and subscribe this channel, जिसका नाम है thoughts of trading. और अगर आप नए हो तो आप मेरे टेलीग्राम पे भी ज्वाइन हो सकते हो, जिसका नाम है thoughts of trading. और ये मैंने मेरे टेलीग्राम पे भी काफ़ी अच्छा सिनेरियो यहाँ पे दिया था। यहाँ पे मैंने, अ, जो कल के दिन है ये वाला एक सिनेरियो दिया था, जो कि यहाँ पे फिन Nifty का है, और उसी का मैंने अपडेट यहाँ पे मैंने आपको दे दिया। जैसे कि मैंने आपको बता रखा था ये एक ट्रेड लाइन जा रही है, हो सकता है ये इतना सा इसको फॉलोअप करें, और यहाँ पे ये देखो ट्रेड लाइन को तोड़ के जा चुका है, और इसके जो नीचे के टारगेट है वो भी मैंने आपको बता दिए। और यहाँ पे ये अपना nifty 50 का भी जो है वो मैंने सारी चीज़ बता दी। अगर आपको ये सारी चीज़ें नॉलेज चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका नाम है thoughts of trading. अगर आपको लिंक चाहिए तो अबाउट सेक्शन में जाके टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ से आप टेलीग्राम में डायरेक्ट ज्वाइन हो सकते हो। थैंक यू सो मच दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगी तो please like again and subscribe this channel. Thank you so much.